पानी फिर गया। इस बीच हमारे साथ खेल संपादक राजीव मिश्रा और तमाम एक्सपर्ट जुड़ेंगे और कई सवाल होंगे कि आखिर अति विश्वास, अति आत्मविश्वास ही भारत की टीम को ले डूबा। राजीव,
वर्ल्ड कप के सेमीफइनल में भारतीय टीम को करारी हार का सामना करना पड़ा। हालांकि जडेजा और महेंद्र सिंह धोनी के बीच शतकीय साझेदारी ने उम्मीद बनाई थी, लेकिन जैसे ही जडेजा और उसके बाद एक चमत्कार हुआ मैदान पर जब महेंद्र सिंह धोनी रन आउट हुए और वहां से मैच भारतीय टीम की गिरफ्त से पूरी तरह से निकल गया। ये दूसरा ऐसा सेमीफइनल है वर्ल्ड कप का। पहला दो हज़ार पंद्रह वर्ल्ड कप का सेमीफइनल याद करें जब ऑस्ट्रेलिया ने भारतीय टीम को हराया था और अब <clears throat> चार साल के बाद इंग्लैंड की सरजमी पर भारतीय टीम को एक और सेमीफइनल में हार का सामना करना पड़ा। यहाँ पर जितनी तारीफ न्यूजीलैंड के गेंदबाजों की की जाए उतना ही खराब प्रदर्शन भारतीय टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों का। ना तो पिच में कोई बदलाव देखने को मिला, ना ही मौसम और परिस्थिति में कोई बहुत ऐसी बात थी जिससे गेंदबाजी को मदद मिले, लेकिन खराब एप्लीकेशन, खराब रवैये रवैये की वजह से यहां पर हार का सामना करना पड़ा।
लेकिन ऐसी हार की उम्मीद नहीं थी जिस तरह से जो उम्मीद बंधी उम्मीद बंधी और टूट गई। महेंद्र सिंह धोनी का स्टंप हो जाना, मेरे ख्याल से विकेट रन आउट हो गए और वो रन आउट होने के बाद जो स्थिति सामने आई तो वो देखने में मिली कि आखिर कहीं ना कहीं हमारी टीम पूरी तरह से धाराशायी हो गई। जो उम्मीद थी, मुझे ऐसा लगता है कि चार पी अंशुमन जी जो सबसे ज्यादा भारत के लिए घातक साबित हुए, पानी, प्रेशर, परफॉर्मेंस, ये ऐसे पी थे जिसके कारण मुझे लगता है कि भारतीय टीम से जो उम्मीद की जा रही थी कि वर्ल्ड कप लेकर लौटेंगे वो नहीं लौट पाते दिखे।
नहीं मनीष जी, मेरे को लगता है देखो जिस तरह की शुरुआत हुई भारतीय टीम की बल्लेबाजी की, हम कब से वही बात करते आए थे, कितने दिनों से यही बात करते आए थे कि एक शुरुआत अच्छी होनी चाहिए। वो शुरुआत जो अच्छी मिलनी चाहिए वो नहीं मिली। आप दस ओवर में तीन विकेट आप, आप खो चुके थे, तो फिर आप बड़ी बात नहीं कर सकते। और इतनी सारी मैचेस हम जीते तो इस तरह से जीते कि पहले अपने टॉप ऑर्डर जो है एक दो तीन नंबर के बल्लेबाज उनने रन बनाए थे, उनने साझेदारी की थी और उसकी वजह से आज देखो कि हम लोग नंबर वन थे लीग स्टेज में, मगर वो आज नहीं हो सका और उसकी वजह से जो पीछे वाले जो जो बल्लेबाज है उनके ऊपर प्रेशर आता है। जैसे आपने बिल्कुल सही कहा, बारिश हुई, प्रेशर भी था और उसकी वजह से हमको जो देखने मिला। मगर साथ साथ में ये भी कहूंगा मनीष जी कि अब आ, देखो न्यूजीलैंड टीम ने फील्डिंग बहुत ही अच्छी की, काफी रन बचाए, ब्रिलियंट कैचेस लिए और गेंदबाजी भी अच्छी थी उनकी।
लेकिन मेरा एक सवाल है, कागजों पे तो हम शेर हैं अंशुमन जी, राजीव, लेकिन मैदान में ढेर
देखिए, और चार साल की जो कड़ी मेहनत होती है उसमें बहुत निराशा होती है कि चार साल आप इंतजार करते हैं। दो हज़ार पंद्रह में जो गलतियां हुई थी उसकी वजह से बड़े एक्सपेरिमेंट्स किए गए भारतीय टीम में, और आज एक क्रंच मैच में जहां पर एक्सपेरिमेंट की जरूरत नहीं थी, बड़े जरूरत से ज्यादा एक्सपेरिमेंट, मुझे लग रहा है जो बैटिंग ऑर्डर खराब भेजा गया वो बड़ी वजह थी यहाँ पर। अंशु जी, आप मानते हैं क्योंकि जिस तरह से पहले दस ओवर में तीन टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज आउट हुए, आप हार्दिक पांड्या और ऋषभ पंत को वहां पे बल्लेबाजी करने के लिए भेजते हैं, जबकि एक्सपीरियंस बल्लेबाज थे आपके पास। इतना क्लोज मैच नहीं जाता अगर महेंद्र सिंह धोनी शायद ऊपर जाते।
बिल्कुल राजीव, मैं तो मानता हूं बिल्कुल सही कह रहे हो आप, क्योंकि देखो सिचुएशन ऐसी थी जहां पे आपको कोई एक्सपीरियंस बल्लेबाज की जरूरत थी। आप ऋषभ पंत को नंबर चार पे भेजते, वहां पे दिनेश कार्तिक आने चाहिए थे, नंबर पांच पे हार्दिक पांड्या नहीं मगर धोनी आने थे, और ये दोनों जो एक्सपीरियंस बल्लेबाज है वो दोनों साथ में खेलते, साझेदारी बनाते, तो पीछे वाले बल्लेबाज को इतना इजी हो जाता।
सर जितना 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 ज्यादा बॉल धोनी भाई खेलते उतना वो मैच को नजदीक ले जाते।
यही हम सब बात कर रहे थे कि आज रन चेस करना है तो फिर आप महेंद्र सिंह धोनी को ऊपर भेजें।
बिल्कुल।
राजीव भाई जैसे जैसे उन्होंने जडेजा जडेजा से रन बनवा दिए, वो खड़े रहे, उनको खिलाते रहे खिलाते रहे, और उन्हें पता था कि जब जड्डू आउट होगा तो मैं मेरी बारी आएगी, मैं मारूंगा भी। उन्होंने छक्का लगाया भी, वो अनफॉर्चुनेटली डायरेक्ट हिट लगी और मैंने ऐसा इतने गुस्से में उन्हें जाते हुए नहीं देखा। वो उनका एक्सप्रेशन आप देखेंगे तो मतलब मुझे भी अलग सी फीलिंग हो रही थी कि नहीं ऐसा आदमी ऐसे आउट होके जा रहा है। तो बहुत
बिल्कुल, और देश आज सवाल पूछेगा, विराट कोहली से भी सवाल पूछेगा, रवि शास्त्री से भी पूछेगा और टीम के जो बाकी सदस्य उनसे भी पूछेगा कि क्या दो सौ चालीस रन इस पिच पर बहुत ज्यादा थे जिस जिसकी वजह से भारतीय टीम को करारी हार का सामना करना पड़ा। क्योंकि हार का अंतर अब मैच को अगर ले जाए तो हार का अंतर आपको बड़ा नजर आएगा, क्योंकि टोटल बहुत छोटा था रन चेस के लिए। शुरुआत में गलतियां की रोहित शर्मा ने, जिस तरह से फिर Virat Kohli across the line खेले, और ये सब वो बड़े बल्लेबाज हैं मनीष जी जिनसे आप उम्मीद करते हैं कि आप बड़े प्लेटफॉर्म पे जाके बड़ा प्रदर्शन करेंगे, आप गलतियां कम करेंगे, क्योंकि ये मैच गलतियां कम करने वाला मैच है। जो गलती ज्यादा करेगा वो हारेगा, और भारतीय टीम ने शायद ज्यादा गलतियां की।
नहीं। और राजीव, एक ऐसा ऐसा मैच जिसके आप जीत के मुहाने पर आ गए थे।
जी
आप ये देखिए कि धोनी की बल्लेबाजी, उनका पिच पर बने रहना, मुझे ऐसा लगता है कि एक दौर आ गया था कि लग रहा था धोनी मैच निकाल ले जाएंगे, लेकिन हमारा अगर शुरुआती ऑर्डर फेल हो जाता है तो यही सवाल पैदा करता है।
जी बिल्कुल।
देखिए, राजीव भाई, जो इन, जो इन्होंने इनके बॉलर्स ने लेंथ डाली है ना, वो किस जो हम पिछले मैच खेल के आए खेलते हुए आ रहे थे, उन्होंने वो लेंथ नहीं डाली, इन्होंने लेंथ आगे डाला, बिल्कुल मुंह पे भी डाला, प्लेयर को सेट किया, विराट कोहली को सेट किया, बाहर डाल डाल के डाल डाल के फिर एकदम से अंदर लेके आए बोल्ट।
जी जी जी
तो इन्होंने अलग अलग तरीके की बॉलिंग करी, जिस इस पिच के हिसाब से जैसी बॉलिंग होनी चाहिए थी वैसी करी।
जी
और तारीफ करनी होगी उनके बॉलर्स की, उन्होंने बहुत शानदार गेंदबाजी करी। लेकिन हमारे जो बैट्समैन थे वो अपने अपने आप से आउट हुए।
जी
ठीक है, वो शुरू में ऐसा खेलते हैं मिड विकेट पे, लेकिन बाकी के एल राहुल को ले लीजिए आप,
बट दिक्कत यही है ना प्रवीण, अगर राजकुमार जी होते तो आज मैं पूछता जरूर उनसे कि हर बड़े मैच में आप एक तरीके से अगर आउट हो रहे हैं, मैं जितने भी चैंपियंस ट्रॉफी का याद करूं, वर्ल्ड कप की याद करूं, तीन वर्ल्ड कप के मैचेस सेमीफाइनल जब वो दस रन भी क्रॉस नहीं कर पाए, तो ये ये थोड़ा सा निराशाजनक लगता है कि दुनिया का नंबर एक बैट्समैन बार बार वही गलती करे।
तो कहीं ना कहीं कमी है। बिल्कुल
अब निखिल चोपड़ा हमारे साथ जुड़ गए और कमेंट्री कर रहे हैं इस मैच में। निखिल, भारत खराब खेल के आ रहा है या न्यूजीलैंड अच्छा खेल के जीता है? चलिए निखिल आपके पास वापस आएंगे। अंशु जी, यही सवाल मैं आपसे करना चाहूंगा कि भारत खराब खेल के आ रहा है या न्यूजीलैंड अच्छा खेल के जीता?
नहीं देखो, न्यूजीलैंड ने एक प्लान के साथ गेंदबाजी की, फील्डिंग भी बहुत अच्छी थी, कप्तानी भी अच्छी हुई उनकी, और साथ साथ में भारत ने जिस तरह की बल्लेबाजी की, मेरे ख्याल से देखो भारत डिजर्व नहीं करता है ये मैच जीतने का। हाँ, अंत में हम कहते हैं कि इतने नजदीक आ गए थे, जडेजा ने बहुत अच्छी बल्लेबाजी की, धोनी के साथ धोनी ने भी अच्छी बल्लेबाजी की, मगर ये बात की बात है। ये देखो, दो प्लेयर पे आप मैच नहीं जीत सकते हो, आप चैंपियन नहीं बन सकते हो।
बिल्कुल
जहां सबको सबका आपको सपोर्ट चाहिए, अच्छी शुरुआत होनी चाहिए और सबका कंट्रीब्यूशन होना चाहिए, जो आज देखने नहीं मिला राजीव।
बिल्कुल। और
नहीं राजीव, एक चीज प्रवीण, आपको लगता है कि हमारे खिलाड़ी आज प्रवीण नहीं थे खेलने में?
सर, शुरू में जैसे बॉडी लैंग्वेज दिख रही थी, जैसे वो बॉलिंग कर रहे थे, के एल राहुल ने के एल राहुल जिस तरीके से आउट हुआ, उन्हें पता नहीं लग रहा था कि वो बॉल छोड़नी है कि खेलनी है।
जी
<laughs> और रोहित का रोहित को ब्रिलियंट बॉल गया गिरा, ठीक है, लेकिन जो बॉडी लैंग्वेज थी, जैसे अंदर वो लोग घुस रहे थे, वो मुझे मुझे तो पसंद नहीं आई। जिस तरीके से ऐसा आदमी सीना चौड़ा सीना चौड़ा करके अंदर जाता है, ऐसा मुझे मुझे जो मैं, मैं भी क्रिकेट खेला हूँ, मैंने भी रोहित के साथ ड्रेसिंग रूम गुजारा है, मुझे लग, शुरू के दो तीन ओवर तो लग ही नहीं रहा था कि हम हाँ इंडियन इंडियन बैट्समैन बैटिंग कर रहे हैं।
बड़े टेंटेटिव लग रहे थे।
बिल्कुल। और परेशानी प्रवीण ये होती है, वर्ल्ड कप ना खेल पाने का मलाल आप समझते हैं, चार साल एक टूर्नामेंट के लिए आप इंतजार करते हैं, दो तीन साल पहले से आप तैयारी शुरू कर देते हैं और सडनली आपका ग्राफ नीचे गिरता है। आप उस टूर्नामेंट में टॉप की टीम है, नंबर एक की टीम थे इस वर्ल्ड कप में पॉइंट्स टैली में, और अचानक आपका ग्राफ गिरता है और आप इतनी खराब क्रिकेट खेलते हैं कि अब हर तरफ चर्चा इस बात को लेकर हो रही है, बल्लेबाजी खराब, बॉलिंग में हमने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन जिस तरह की कप्तानी, जिस तरह के डिसीजन लिए गए, कई तरह के सवाल इस समय खड़े हो गए भारतीय टीम पर।
राजीव राजीव भाई, आप देखो, रो, रोहित रन बना रहा था, विराट रन बना रहा था, और एक मैच में के एल राहुल ने रन बनाया, मिडिल ऑर्डर फेल हो रहा था।
जी
आप ये ये शुरू से चला आ रहा था, अगर ये ये लोग पहले से रन ना बनाते तो शायद हमें ऐसी हार पहले भी देखनी पड़ती।
जी
ये तो भला है कि रविंद्र जडेजा ने गेम घुमा दी, वो ब्रिलियंट खेले, ब्रिलियंट इनिंग खेले, धोनी भाई भी अच्छा खेले।
जी
विकेट तो वही थी, शुरू में भी वही विकेट था, बीच में भी वही विकेट था, इतना गेंद पुराना नहीं हुआ, कुछ नहीं कुछ नहीं हुआ, सिर्फ कुछ कुछ नहीं हुआ।
और ना ही बहुत ज्यादा स्विंग हो रहा है बॉल, ना कट हो रहा था, ऐसा कुछ हुआ नहीं है।
बोल्ट का सिर्फ स्विंग हुआ है, बोल्ट का होता ही है, सिर्फ एक बो, एक बॉलर था जिसको संभल के खेलना था बोल्ट।
जी
तो मेरे ख्याल में हमने निहायत ही खराब बैटिंग करी है। रविंद्र जडेजा को भी वही बॉलर बॉल फेंक रहे थे, वो भी छक्के मार रहे थे, तो मेरे ख्याल में खराब क्रिकेट खेली आज हमने, निहायत ही खराब।
जी बिल्कुल निहायत ही खराब प्रदर्शन और दो हज़ार पंद्रह से कोई भी सीख ऐसा लग रहा है भारतीय टीम ने नहीं लिया है। आपको दो तस्वीरें दिखाते हैं कि सेमीफाइनल मैचेस के दौरान भारतीय टीम पिछले, अगर हम चार साल की बात करें, दो बार वो चोक कर चुके हैं। पहले दो हज़ार पंद्रह वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया ने ऑस्ट्रेलिया ने अपनी ही सरजमी पर भारतीय टीम को करारी शिकस्त दी थी और तब भारतीय बल्लेबाज रन चेस कर रहे थे, वहां चोक कर गए। अब इंग्लैंड की सरजमी की बात करें, यहां पर एक छोटा सा स्कोर दो सौ चालीस रनों के लक्ष्य का पीछा कर रही थी भारतीय टीम। पचास ओवर की क्रिकेट में अगर दो सौ चालीस रन आज के जमाने में, जहां पर ना बॉल ज्यादा स्विंग कर रहा हो, ना ज्यादा कट कर रहा हो, ना ही ज्यादा टर्न कर रहा हो, दो खराब शॉट जो मुझे लग रहा है इस मैच में हम टॉप तीन हटा दें, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या के दो खराब शॉट, इन पे तो ऐसा लग रहा है अंशु जी, ऐसा अगर आप कोच हो, अगर आप टीम मैनेजमेंट में, तो इनको कम से कम कुछ मैचेस के लिए इनको बाहर बिठाना चाहिए ताकि ये सीखें कि मैच कैसे निकाल के ले जाना है।
राजीव, आपको एक बताता हूँ, एक एक एग्जाम्पल देता हूँ एक खराब शॉट के बारे में।
जी
कपिल देव उनकी लाइफ में, उनके, उनके पूरे करियर में कभी ड्रॉप नहीं हुए थे, लगातार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलते आए।
जी जी
दिल्ली में मैच था, मैं वो टीम में था और मैच हमारी ड्रॉ होने जाती थी और कपिल देव ने खुद ने बल्लेबाजी करने के पहले बोले कि मैं जाके आज बड़े बड़े शॉट खेलने वाला हूं। सुनील गावस्कर कप्तान थे, उनने बताया कि आप नीचे से शॉट मारते तो ऊपर क्यों मारना है आपको, वो ऊपर मार के आउट हो गए और उनको ड्रॉप किया।
जी
एक ही बार वो ड्रॉप हुए एक टेस्ट मैच से, और वही था कि खराब शॉट खेल के आउट हुए और भारत हम लोग हार गए थे मैच।
नहीं, ये ये सब आप बिल्कुल बिल्कुल फॉर ग्रांटेड मनीषी आप नहीं ले सकते किसी भी जगह को। और आप देश के लिए खेलने गए हैं, आप तिरंगे के अंडर में खेल रहे हैं, तो फिर आप फॉर ग्रांटेड नहीं लेंगे जाके वहां पे। दो खराब शॉट प्रवीण, ऐसे खराब शॉट तो गुस्सा आ रहा था हम लोग को देख के, तो ड्रेसिंग रूम में कैसा माहौल होगा।
बिल्कुल और, और बिल्कुल और और राजीव भाई, हम और मैं और आप बात कर रहे थे मैं कि ये इसको लगाएगा जरूर लेफ्ट आर्म
और अच्छा खेलने के बाद
जी, लेफ्ट आर्म स्पिनर को
को, क्योंकि वो उतना इक्कीस साल का बच्चा है, वो नो डाउट अच्छा प्लेयर है, सारी चीजें, लेकिन वो वो प्रेशर को हैंडल करने वाली वो अभी यहाँ पे दिल में नहीं है।
जी नहीं, दर्द इसलिए है कि आप सेट हो गए, पच्चीस रन तीस रन बना के आप आड़ा मार के आउट हो रहे हैं।
अब सेट तीस रन तीस आड़ा मार रहे हो, पीछे फील्डर है,
आड़ा शॉट उन्होंने मारा, आड़ा हार्दिक पांड्या ने, और दो विकेट ने मैच बिल्कुल बदल दिया।
बिल्कुल, और पीछे फील्डर है, पीछे फील्डर है, और लेफ्ट आर्म आपको फेंक रहा है, ऐसा नहीं है कि आप सीधा सीधा आ रहा है तो बैट में आ जाएगी बॉल।
जी जी
टर्न हुआ, थर्टी थर्टी यार्ड सर्कल पार नहीं पार नहीं हुआ हार्दिक से, तो गलत शॉट मारा है।
बिल्कुल
इनको ड्रेसिंग रूम में बड़े रिलैक्स बैठे होते, हंस रहे थे ड्रेसिंग रूम में, बातें कर रहे, च्युइंगम च्युइंगम बिल्कुल च्युइंगम चबा रहे हैं, आपको कुछ फर्क नहीं पड़ रहा।
जी, ये कह रहा हूं कि ये फॉर granted आप ले रहे हैं चीजों को।
आपने आप ये सोच रहे हो कि मैं हंड्रेड बना दिया, मैं बेस्ट ऑलराउंडर हूँ इस पूरी दुनिया का, ऐसे नहीं चलता। ये सेमीफाइनल था, आप जिम्मेदारी लेते, आपको ये पता होना चाहिए था कि धोनी भी आने वाला है, जडेजा भी आने वाला है, तो मुझे नहीं लगता।
अंशुमन जी, आपको ये लगता है कि ये लगातार इनकी जो कामयाबी वर्ल्ड कप में थी उस पर इतराने लगे थे ये?
नहीं, मुझे नहीं लगता है, क्योंकि देखो लीग स्टेज अलग होता है, नॉकआउट स्टेज अलग होता है, आपको चांस नहीं मिलता वापस आने का।
बिल्कुल।
आप गलतियां करो, आप बाहर हो जाते हो टूर्नामेंट, जो आज हमको दिखाई दिया। मगर जिस तरह की बल्लेबाजी की, जिस तरह की बल्लेबाजी करते आ रहे थे पूरी टूर्नामेंट में, वो उस तरह की बल्लेबाजी करनी थी, कोई जल्दबाजी नहीं थी, कुछ नहीं, गेंदबाजी में कुछ इतना खास नहीं था। और जैसे प्रवीण ने बिल्कुल सही कहा कि किसी ने आउट नहीं किया, खुद ही आउट हुए सारे। तो ये ये लेवल पे जाके आप सेमीफाइनल खेल रहे हो तो ये आपसे एक्सपेक्ट नहीं करते। वहां पे मैं कहता हूं ना, this is a match of nerves.
जी
आपको नर्व्स रखनी चाहिए, आपका दिल स्ट्रांग होना चाहिए, दिमाग ठिकाने पे होना चाहिए, तभी आप ये जाके ये सिचुएशन में से निकल सकते हो और मैच जीत सकते हो।
बिल्कुल, और शिखर पर पहुंचने की आस में भारतीय टीम इंग्लैंड तो पहुंची, लीग मैचेस में शानदार प्रदर्शन भी किया, लेकिन जैसे ही नॉकआउट मुकाबले शुरू हुए भारतीय टीम की कलई मानो खुल गई। एक तरफ गेंदबाजों ने जहां शानदार प्रदर्शन किया, मैदान पर जमकर मेहनत किया और थाली में सजाकर मैच भारतीय बल्लेबाजों के हाथ में रख दिया था, लेकिन शायद भारतीय बल्लेबाजों को अच्छा खाना खाना नहीं आता, जिसकी वजह से न सिर्फ थाली उनके हाथ से निकल गई बल्कि मैच भी उनके हाथ से निकल गया। देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट को और आप खुद समझिए और खुद फैसला कीजिए कि भारतीय बल्लेबाजों ने कितना खराब प्रदर्शन किया इस सेमीफाइनल मैच में।
क्या से क्या हो गया देखते देखते, जीत हार में बदल गई देखते देखते। हर बल्लेबाज निराश है, हताश है, क्योंकि सेमीफाइनल में मिली हार ने सब्र खो दिया। बल्लेबाज आते गए, जाते गए और निराश होकर बालकनी में खड़े होकर हार को सिर्फ देखते रहे। टीम इंडिया विश्व कप में लगातार दूसरी बार सेमीफाइनल में हार गई, तो इस बार उनकी पड़ोसी कीवी टीम हार का कारण बनी। पहले दिन की बारिश के बाद दूसरे दिन बल्लेबाजों के सामने लक्ष्य बड़ा नहीं था, लेकिन अपनी गलतियों से कोहली की टीम ने उसे अपने आप से दूर कर दिया।
And another one. And another one. New Zealand all over India here.
Team के पहले चार विकेट दस ओवर में तो सौ रन तक आते आते छह बल्लेबाज पवेलियन का रास्ता नाप चुके थे। जीत की उम्मीद लिए, करोड़ों फैंस के अरमान का बोझ लिए जिस कोहली सेना ने लंदन की उड़ान भरी थी, वो फाइनल से पहले ही दम तोड़ती दिखी। इस बात का भरोसा न फैंस को हो रहा होगा और न ही किसी खिलाड़ी को। बाकी कप्तान और कोच से लेकर टीम के खिलाड़ियों के लटके हुए चेहरे अपने आप में पूरी कहानी बयां कर ही रहे होंगे। Nitin Bhardwaj, Manchester, India News.
He caught it! That's off the chart!
If you're still around.
Why, that's up in the air. Williamson underneath it. It's not.
भारतीय टीम को यह देखना पड़ेगा और ऑस्ट्रेलिया से बहुत कुछ सीखना पड़ेगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने अगर दशकों भारतीय वर्ल्ड क्रिकेट पर राज किया तो उसके पीछे उनके काम के खिलाड़ी थे, ना कि नाम के खिलाड़ी। अगर आप नाम के खिलाड़ी लेके जाएंगे, बड़े नाम के खिलाड़ी लेके जाएंगे तो फिर यही हश्र होगा, क्योंकि बड़े जो नाम के खिलाड़ी होते हैं सिर्फ दो या तीन होते हैं टीम में। काम के खिलाड़ी जो होते हैं वो आपको मैचेस जिताते हैं। काम के खिलाड़ी जडेजा और धोनी थे जिन्होंने मैच को क्लोज भी ले गए। लेकिन मनीष जी, बड़े नाम के खिलाड़ी जो है अक्सर चोक करते हैं। हमने देखा सेमीफाइनल मैचेस में हमारे साथ क्या हो रहा है और एक बार फिर वही हुआ। चार साल तक अब आपको इस बात का इंतजार करना पड़ेगा कि आपने क्या गलती की दो हज़ार उन्नीस में और अब आगे क्या सुधारेंगे।
राजीव, मुझे ऐसा लगता है कि हरिवंश राय बच्चन की दो लाइन मुझे याद आती हैं, असफलता एक चुनौती है, मानो और स्वीकार करो।
जी
ये स्वीकार किस तरह से करेंगे अपनी चूक को, ये कहेंगे क्या? अभी अभी एक जानकारी आ रही थी कि वीरेंद्र सहवाग ने एक टिप्पणी की है। राजीव, अंशुमन जी, एक जानकारी है कि सहवाग ने, प्रवीण ये कहा है कि भाई ये सीधे तौर पर टीम मैनेजमेंट की गलती है।
जी प्रवीण, हमारे सारे क्रिकेट एक्सपर्ट कह रहे हैं गलत है। जी
तो ऐसी बहुत सारी असफलताओं पर इनको चिंतन नहीं, अब देश को भी जवाब देना होगा। इसीलिए ये देश का सवाल है कि आखिर हम मैच कैसे हारे।
बिल्कुल, और देश इस देश में क्रिकेट को धर्म की तरह अंशु जी पूजा जाता है, तो फिर जवाबदेही बनती है। अगर हम सिर और आंखों पे बिठाते हैं अपने क्रिकेटर्स को तो फिर जवाबदेही हम किसी पर्टिकुलर खिलाड़ी के खिलाफ नहीं है, ना तो टीम के प्रदर्शन के खिलाफ है, बट जो दर्द ड्रेसिंग रूम में होगा वो दर्द हम सबके साथ है और ये इस दर्द को हम अपने फैंस के साथ साझा कर रहे हैं।
जी बिल्कुल।
और इसीलिए अंशु जी, जो जो चर्चा हम यहाँ पे कर रहे हैं ये क्रिटिसाइज करने के लिए नहीं, बल्कि जो कुछ खराब हुआ है वो सामने रखना है अपने फैंस के। और खराब किया गया आज बल्लेबाजी में, टॉप तीन बल्लेबाजों ने बेहद निराशाजनक प्रदर्शन, दो बल्लेबाज, मैं फिर कहूंगा उन दो बल्लेबाजों को को रवि शास्त्री को भी बात करनी चाहिए। विराट कोहली का गुस्सा दिख रहा था वैसे भी ड्रेसिंग रूम में। अंशु जी, आप कोच होते तो आज आज कैसी क्लास लगती?
<laughs> देखो, गलती करने के बाद आप सुधारने का आपके पास वक्त नहीं, तो वहां जाके वहां जाके आप उनको कुछ कहो उसमें कोई कोई फायदा नहीं, क्योंकि ये जो गलती करते उसके पहले उनको बोलना चाहिए कि तुम खराब शॉट खेल के आउट नहीं होना।
जी अब नहीं, हाँ तो जी जी जी
ऐसी सिचुएशन में हो, आप सेट हो गए हो, पच्चीस तीस रन पे बल्लेबाजी कर रहे हो, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको जाके स्कोर बढ़ाना है, नहीं तो ऐसे खराब शॉट खेलना।
जी जी
तो मेरे ख्याल से रवि शास्त्री है हो कि विराट कोहली हो, और जैसे प्रवीण कुछ कह रहे थे कि मैंने सुना कि हार्दिक पांड्या हंस रहे थे
जी
हाँ
जी जी
ड्रेसिंग रूम में। अब हंसने वाली बात क्या है, आपको तो दिमाग पटकना चाहिए दीवार पे। जो हम होते ना, हम खेलते होते तो हमको तो ड्रेसिंग रूम में ऐसे शॉट खेल के ड्रेसिंग रूम में जाना कैसा ये हम सोचते थे
ये आला शॉट आप लेफ्ट आर्म स्पिनर जी
बिल्कुल सर, घुसो कैसे
कि हमारी तो पैंट निकाल देते थे।
अंशुमन जी, क्रिकेट की दीवानगी ऐसी है, आज कई प्रशंसक अपने जो सिर है दीवार पर मार रहे होंगे। ये काश अगर खिलाड़ी समझे होते तो मुझे।
नहीं, ठीक है, हारना जीतना तो होता है क्रिकेट में, आप किस तरह से हारते हो किस तरह से जीतते हो वो भी देखने वाली बात है।
जी जी
जैसे हम आज पास में आए थे, काफी एफर्ट अच्छे किए, मगर जो गलतियां की जो आपने पूरे टूर्नामेंट में नहीं की,
जी
नहीं की, बिल्कुल।
और अब जाके आप जब आपको बिल्कुल कंसंट्रेट करके वहां बल्लेबाजी करनी है, टारगेट छोटा है जैसे राजीव ने कहा, तो और भी आपको इजी बन जाता है। तो वहां जाके आप इतने असफल
राजीव, एक मेरा छोटा सा सवाल है आपसे, क्या हम बहुत अच्छे रन चेजर नहीं हैं?
जी जी ठीक है, हम अगर पिछले दो सालों का रिकॉर्ड उठा के देखें मनीष जी, तो हम रन चेज बहुत अच्छा करते रहे।
बहुत अच्छा करते हैं।
हमारा जो सक्सेस रेट है लगभग सत्तर प्रतिशत मैचेस हम जीतते हैं जब रन चेज करते हैं। मुद्दा यहाँ पर यह है कि आप क्या सही कॉम्बिनेशन खिला रहे हैं उस मैच में, सही बैटिंग ऑर्डर खिला रहे हैं, आपने गेंदबाजों के मेहनत को मुझे लग रहा है जाया किया। इस टूर्नामेंट में भारतीय गेंदबाजों ने जितना पसीना निकाला, जितना खून पसीने के साथ उन्होंने गेंदबाजी की और मैच दर मैच इंप्रूव किया, बल्लेबाजों ने उतना ही निराश किया और मैच दर मैच उनका प्रदर्शन खराब होता चला गया। सिर्फ एक या दो खिलाड़ी के दम पर आप मैच नहीं जीत सकते। एक तरफ हम हार्दिक पांड्या और ऋषभ पंत जैसे युवा खिलाड़ियों की बात कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ कप्तान विराट कोहली की भी थोड़ी बात करना बहुत जरूरी है। इस टूर्नामेंट में उन्होंने पांच अर्धशतक तो जरूर लगाए, लेकिन जब मौका पड़ा तब विराट कोहली के बल्ले ने मायूस किया। और आइए आपको दिखाते हैं किस अंदाज में विराट कोहली आउट हुए, क्योंकि ये ये तरीका उनका कोई पहली बार आउट करने का नहीं है। हर बार उनके खिलाफ एक ट्रैप बनाया जाता है कि ऑफ स्टंप के बाहर से बॉल अंदर आएगा, उनके पैड पे लगेगा या सीधा बॉल रहता है तो पॉइंट या गली पे वो कैच होते हैं। आइए आपको दिखाते हैं किस तरह से ट्रैप बनाया ट्रेंट बोल्ट है और उस ट्रैप में किस तरह से विराट कोहली फंसे और उसके बाद भारतीय टीम की नैया मानो उसी विकेट के साथ डूबती चली गई।
Oh, that's close. Very close indeed. Gone. Yeah, looked good. He's walked across there, Virat Kohli.
Yeah, I've got a flat line as it goes past the bat, so thank you. I've got no bat involved if we can get a ball.
Yeah, spot on. Richard Illingworth and the two big fish.
ये हैं जनाब विराट कोहली, कहने को दुनिया के नंबर वन बल्लेबाज, क्रिकेट के किंग कोहली, शतकों के शहंशाह। देखिए किस तरह बल्ला हाथ में लिए मैदान पर आते हैं और करोड़ों उम्मीदों को तोड़ पलक झपकते ही बाहर चले जाते हैं।
Oh, that's close. Very close indeed. Gone. Yeah, looked good. Yeah, spot on. Richard Illingworth and the two big fish.
दो हज़ार ग्यारह तो याद होगा ना, दो हज़ार पंद्रह भी भूले नहीं होंगे, और अब दो हज़ार उन्नीस वर्ल्ड कप में भी कुछ ऐसा ही जख्म दिया जो भुलाए नहीं भूलेगा। पूरे साल रन बनाते हैं कोहली, कभी आईसीसी अवार्ड्स तो कभी रिकॉर्ड से कोहली बन जाते हैं विराट। लेकिन जब जब बड़ा मौका आता है तो देखिए क्या कर जाते हैं कोहली।
Oh, that's close. Very close indeed. Gone. Yeah, looked good. He's walked across there.
तीन वर्ल्ड कप और तीनों बार सेमीफइनल में फ्लॉप कोहली। ड्रेसिंग रूम में बैठे कोहली से पूछिए उन्होंने आखिर ये क्या किया है। कीवी गेंदबाजों ने पहले उनके लिए जाल बिछाया और फिर फंसाया भी।
The better option and punt for later. Well, this was Kohli. It was reviewed. Uh, it was a good call from the umpire. Virat Kohli.
पहले बाहर जाती गेंदों पे लालच दिया,
And he was nervous. You could see a tentative Virat Kohli. They lost Rohit Sharma early.
फिर एक अंदर आती गेंद करोड़ों फैंस के अरमान धुआं धुआं कर चली गई।
He knew he was the most important man at that moment.
पहले बाहर जाती गेंदों पे लालच दिया,
And he was nervous.
You could see a tentative Virat Kohli. If they lost Rohit Sharma early.
फिर एक अंदर आती गेंद करोड़ों फैंस के अरमान धुआं धुआं कर चली गई।
He knew he was the most important man at that moment. He needed a big innings.
माना कोहली साहब आप बहुत बड़े बल्लेबाज हैं, दुनिया का हर गेंदबाज आपसे खौफ खाता है, लेकिन बड़े मौकों पर लापरवाही कर जाना कब तक चलेगा? मैनचेस्टर से इंडियन न्यूज के लिए नितिन भारद्वाज की report.
Yeah, looked good. He's walked across there, Virat Kohli.
Yeah, I've got a flat line as it goes past the bat, so thank you. I've got no bat involved if we can go to ball.
Yeah.
ये भी अजीब इत्तेफाक है, तीन सेमीफाइनल और तीनों बार, आइए हम आपको वो तस्वीरें भी दिखाते हैं कि वो शहंशाह बल्लेबाज जो जिसे कहा जाता है कि वो मैदान में उतरेगा तो अपने जौहर दिखाएगा, तीनों बार वो लेफ्ट आर्म सीमर से आउट हुए हैं और उससे एक बार दो बार उससे भी सबक ना लेते हुए आज तीसरी बार भी वही हुआ। ये देखिए वो तीन विंडो, तीन तस्वीरें जिसमें हम दिखा रहे हैं कि आखिर वो बल्लेबाज। राजीव।
जी बिल्कुल, दो हज़ार ग्यारह वर्ल्ड कप की बात करें तो वहाब रियाज ने आउट किया विराट कोहली के, दो हज़ार पंद्रह में मिचेल जॉनसन ने उनको आउट किया और दो हज़ार उन्नीस में ट्रेंट बोल्ट है। और ये दिखाता है कि जो हम लोग, हम और प्रवीण अंशु सर बराबर ये बात करते हैं कि लेफ्ट आर्म सीमर का अंदर आता बॉल भारतीय बल्लेबाजों को परेशान करता है। मुझे ब, ब, मेरे अंदर बड़ा अंशु जी सवाल है कि हम क्यों काम नहीं करते जब आपको पता है आप ट्रैप होते हैं वहां पर बार बार इतने साल से, यानी दो हज़ार ग्यारह और दो हज़ार उन्नीस, मतलब नौ साल हो गए ऑलमोस्ट, और आप एक ही तरह से आउट होते जा रहे हैं।
राजीव देखो, एक ही तरह से आप आउट होते हो तो सुधार तो आना ही चाहिए, सवाल ही नहीं, क्योंकि बहुत बड़ी चीज नहीं है।
जी
मगर देखना यह है जो बैटिंग कोच है कि कोच है, उनको ये देखना चाहिए ये क्यों ऐसे आउट हो रहे, इसका रीजन क्या है, कारण क्या है।
जी
कारण ये है कि आपका बॉडी जा रहा है ऑफ साइड में, आपका बैलेंस जा रहा है ऑफ साइड में, जो आगे आना चाहिए वो साइड जा रहे हैं, तो पांव भी उधर चले जाते हैं और फिर अपन ब्लाइंड स्पॉट तैयार हो जाता है जहां पे आप बैट ला ही नहीं सकते हो।
जी ब्लाइंड आ जाता है। जी
तो ये वजह ये वजह कोई बड़ी वजह नहीं है, इसको प्रैक्टिस में आप हल कर सकते हो और बहुत इजी है।
जी
और ऐसे ऐसी प्रॉब्लम मैं जब कोच था और जब मैं खेलता था तभी भी ऐसी काफी ऐसी कठिनाइयां आई है, पर वो उनको सॉल्व किया है।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए निखिल चोपड़ा भी हमारे साथ जुड़ गए। निखिल, आ, मैंने आ, आपसे आवाज आ, मेरी नहीं पहुंच रही थी आप तक। आ, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं, भारतीय टीम बहुत खराब खेली है, न्यूजीलैंड की टीम बहुत अच्छा खेली है, जो ये सेमीफाइनल मैच में हम चोक कर गए दो हज़ार पंद्रह की तरह।
देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है कि न्यूजीलैंड की टीम बहुत बढ़िया खेली और भारतीय टीम खासतौर से पहले तीन बल्लेबाज के खिलाफ तो तीन अच्छी गेंदें, लेकिन सेट होने के बाद मैं हैरान हूं राजीव, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या ने क्या किया।
जी हम वही चर्चा कर रहे हैं लगातार।
ये एक आप समझ लिए ये खिलाड़ी के करियर में शायद एक ही बारी ऐसा मौका आता है कि आपके पास ज्यादा रन नहीं बनाने को है, आप तीस तीस रन पे सेट है, यानी कि आपने मुश्किल समय जो है वो निकाल लिया है, आप समझ गए हैं कि किस किस्म की गति से बॉल बैट पे आ रहा है, बॉल स्विंग नहीं कर रहा है, और आपके एक कंट्रीब्यूशन से आप भारतीय टीम को फाइनल में ले जाएंगे।
जी
यहां अगर आप आज मुकाबला जिता देते तो यह समझ लीजिए अगले पांच साल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के लिए आपके पक्के थे।
जी नहीं, अब आपको क्या लग रहा है, आप आपको क्या लग रहा है जिस तरह से ये ये मैदान पर क्राइम किया गया एक तरीके से, क्योंकि हमेशा क्रिकेट के मैदान पर एक टर्मिनोलॉजी होती है कि अगर आप सेट होके विकेट अपना थ्रो कर रहे हैं तो फिर आप क्राइम कर रहे हैं मैदान पे।
मैं तो हैरान हूं कि मिचेल सेंटनर को आपने देखा।
तो इस तरह के क्राइम के बाद आपको लग रहा है इनको थोड़ा बहुत तो इनको टीम मैनेजमेंट को बात करना चाहिए, सेलेक्टर्स को करना चाहिए कि आप आपने क्या किया है मैदान पे जाके तीस रन बत्तीस रन बना के आप आड़े शॉट्स मार के मार के टीम को मुसीबत में डाल रहे हैं।
देखिए, जरूर बात करनी होगी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और जो आपको भी पता है कि हम सब वही चर्चा कर रहे थे कि जब ऋषभ पंत का शुरुआत में चयन नहीं हुआ था तो सब यही बात कर रहे थे कि इनका चयन क्यों नहीं हुआ, और बात ये आ रही थी कि मीटिंग में ये बात हो रही थी कि ये अपना विकेट बहुत जल्दी सेट होके फेंक देते हैं, अगर ऐसा कुछ हो जाए बड़े मैच में तो फिर क्या होगा।
जी जी जी
तो कप्तान कोहली कहीं ना कहीं सही थे, जो शुरुआत में इनका चयन नहीं हुआ था।
जी
आप है प्रतिभाशाली खिलाड़ी, लेकिन उस प्रतिभा को न्याय भी तो देंगे।
जी
ऐसे मौके सुनहरे नहीं आते हैं, बात करनी चाहिए और मैं तो कहता हूं कि बहुत जोर से बात करनी चाहिए। और आप देख लीजिएगा वेस्ट इंडीज की श्रृंखला के बाद जिस तरीके से हमेशा होता है, अब आपको एक नई टीम डेवलप करनी होगी अगले विश्व कप की, जो हमेशा एक ट्रेंड चलता आ रहा है।
जी
मुझे तो बड़े सारे बदलाव नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल, हमारे साथ रितेंद्र सोढी भी जुड़ गए। रितेंद्र, किसको मानना है हार का जिम्मेदार?
राजीव, बहुत लोग ये भी कहेंगे कि बारिश हो गई, बारिश ने खलल डाला, भारतीय टीम इसलिए हार गई है। लेकिन मैं टीम सिलेक्शन जिस तरह हुई है, आपने मोहम्मद शमी नहीं खिलाया, कुलदीप यादव आपने नहीं खिलाया, ठीक है जडेजा ने बहुत अच्छा किया, लेकिन सबको लग रहा था कुलदीप यादव खेलेंगे। और जिस तरह ऋषभ पंत ने आज बल्लेबाजी की है, ये रेपिटेटिव हो रहा है, ये गलतियां बार बार हो रही हैं।
जी
आपका देश की साख स्टेक पे है और जब आप ऐसे खेलते हैं तो आप भारतीय टीम में खेलने के लिए डिजर्व नहीं करते। तो मुझे ऐसा लग रहा है सिलेक्टर्स को एक बड़ा डिसीजन लेना चाहिए और अब छह महीने के लिए ऋषभ पंत को इंडियन टीम के लिए कंसिडर बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप वो वर्ल्ड कप आ रहे हैं जो वर्ल्ड कप आपका था, आपके हाथ में था, और जो आज हुआ है पूरे देश में गम होगा और ये गम जायज है क्योंकि हम डिजर्व करते थे जीतने के लिए।
बिल्कुल। और प्रवीण, विराट कोहली ने बयान दिया कि शुरू में गेंद मूव कर रहा था, हमें आपको तो नहीं, एक बॉल को छोड़ दें तो मुझे तो नहीं दिखाई पड़ा कि कोई गेंद मूव किया। आप बता दें, आप तो बॉलर रहे हैं, कौन सा गेंद मूव किया है?
नहीं, उनका बॉल मूव किया जो जो, जो नहीं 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 जो के एल राहुल जो आउट के एल या, या छोड़ रहे हैं, वो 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 गेंद आउट होने वाला नहीं था, ठीक है।
तो एक तो अपनी बात करें ना, तो कह रहे हैं शुरू में तीनों बैट जो आउट हुए मूव कर रहा था। के राहुल तो समय लेफ्ट कर रहे हैं या कैचिंग प्रैक्टिस करा रहे हैं, समझ नहीं आया। जी
वो, वो रोहित शर्मा वाला बॉल वो अंदर के लिए खेले, वो कट हो गया, बाहर कट हुआ बॉल।
जी
हाँ, विराट कोहली का बॉल अच्छा गिरा, चौथे स्टंप से आया, लेकिन वो खेले गलत, उनको बाहर के लिए सेट किया गया, वो सेट हुए सेट हुए, फिर वो पांच गेंदे आप देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा।
जी जी
लेकिन ये ये इस इतना महान बल्लेबाज इस तरीके से आउट होना मुझे तो आज अच्छा नहीं लगा बिल्कुल भी देख के।
बिल्कुल,
और हम हमेशा बात करते थे कि अगर विराट और रोहित आउट हुए तो फिर ये ये टीम रन नहीं बना सकती, वही हुआ।
मैच निकलेगा और वही हुआ। जी जी रितेंद्र, कुछ कहना चाह रहे हैं आप?
जिस चीज का डर
राजीव, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं, क्रिकेट में कोई अच्छा गेंद नहीं होता है। बल्लेबाज आउट होता है अपनी गलती से होता है, अपने टेम्परामेंट के कारण होता है। तो अगर ऐसे बात की जा रही है बॉल मूव हो रहा था, तो भाई बॉल तो मूव होना है, मूव को रोकना किसने है, कैसे सरवाइव करना है।
जी
हम सब जानते थे कि दस ओवर आपको कॉशियस रहना होगा, विकेट नहीं देना होगा, लेकिन भारतीय टीम ने वहां बड़ी गलती की और जो दिग्गज जिन पे हम रिलाय कर रहे थे वो वापस पवेलियन में जा चुके थे। मिडल ऑर्डर हमारा वैसे ही फ्रेजाइल था, तो मैच तो हम पहले पांच छह ओवर में ही हार गए।
अंशु जी, उन्नीस सौ निन्यानवे वर्ल्ड कप के का जो दर्द है वो आपके सामने आ गया होगा, क्योंकि वहां पर आप जिम्बाब्वे से हार के टूर्नामेंट से बाहर हुए, यहाँ पर एक ऐसी टीम से हारे जो सेमीफाइनल की सबसे कमजोर टीम मानी जा रही थी।
बिल्कुल राजीव, क्योंकि देखो ये आज मेरे को ये सब पूरा मेरे को याद आ रहा है कि निन्यानवे में क्या हुआ। ये छोटी छोटी गलतियां की थी वहां पे, जीतने वाली मैच हार गए, जो जिम्बाब्वे के सामने हम जीत जाते थे तो हम सेमीफाइनल खेलते थे।
जी।
उसी तरह ये देखो सेमीफाइनल में आ गए थे, पूरी टूर्नामेंट अच्छी अच्छी खेले, अच्छी तरह की गेंदबाजी हुई, बल्लेबाजी हुई, मगर इस तरह के अब जब खेलना चाहिए, जब मौका आता है जैसे आपने कहा, तब जाके जो परफॉर्म करना है।
जी।
आप आपके पास घोड़ा हो पर रेस में नहीं भागे, अच्छा घोड़ा हो, तगड़ा घोड़ा हो पर रेस में नहीं भागे तो क्या काम उसका।
जी। बिल्कुल।
तो ये ये चीज है। और दूसरी एक बात कहूंगा, थोड़ा सा अपन पोस्टमार्टम करें राजीव कि ये सारी वर्ल्ड कप टूर्नामेंट भारतीय टीम के बारे में, तो देखो रोहित शर्मा की बल्लेबाजी बहुत शानदार रही, पांच सेंचुरी की, पांच शतक लगाए, मगर ये नहीं भूलना कि
जी। जी। सर पांच सौ रन तो शाकिब ने भी बना दी, लेकिन बांग्लादेश टूर्नामेंट से बाहर, अब हमें भी वहीं गिना जाएगा, हम भी बांग्लादेश और पाकिस्तान की श्रेणी में खड़े हो जाएंगे।
नहीं नहीं राजीव फर्क राजीव फर्क ये है, मैं कुछ फर्क बताता हूं कि हर एक वक्त उनने जो शतक बनाया ना उसके पहले उनको एक चांस मिला, एक कैच छूटा है उनका हर दफा, तभी वो जाके शतक।
जी जीवन दान मिला। जी जी चलिए राजकुमार जी भी जुड़ गए, एक रिएक्शन उनका आखिरी ले लेते हैं अंशु जी चलते थे।
आज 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 उनको चांस नहीं मिला,
जी आज तो वापस है, हम हम सब बैठ के इसीलिए पोस्टमार्टम कर रहे हैं हार का।
इसकी वजह से।
राजकुमार जी फाइनल कमेंट आपके लिए लेते हैं। देश अब आपसे पूछ रहा है, ये देश का सवाल है कि कप्तान जिम्मेदार, टीम जिम्मेदार, किसको देख रहे हैं, या बैटिंग ऑर्डर जिस तरह का बनाया गया वो जिम्मेदार?
सही बात है राजीव, बहुत सारी गलतियां हुई हैं। देखिए, आप शुरुआती बल्लेबाजों को आप जैसे आउट हुए हैं, मैं ब्लेम तो कोई भी बल्लेबाज जब आउट होता है तो गलती करके ही आउट होता है, भले ही वो विराट कोहली हो या रोहित शर्मा हो या के एल राहुल हो।
जी।
लेकिन जिस तरह आप के दो बीच मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या ने सुसाइडल शॉट्स खेले हैं, वो बहुत ही निंदनीय है। आपने अपनी टीम को नीचा दिखाया है वो शॉट खेलकर।
जी
आप स्ट्रोक प्लेयर्स हैं, आप थोड़ा सा लंबा खेल सकते थे। और मुझे लगता है कि बैटिंग ऑर्डर भी कहीं ना कहीं राजीव, पता नहीं स्ट्रेटेजी कहाँ गलत हुई है कि आप धोनी को इतना नीचे क्यों लेकर गए
जी।
जी राजकुमार जी, जैसे कि आज पूरा देश मायूस है, मुझे पता है कि द्रोणाचार्य भी निश्चित मायूस होगा।
जब टीम को जरूरत थी एक एक्सपीरियंस बल्लेबाज के बीच में। मैं तो कहता हूं कि ऋषभ ऋषभ।
अब देश के सवाल में ये बवाल भारत की हार का लगातार कई दिन तक जारी रहेगा, लेकिन विराट जीत पर विराम लग चुका है। देश के सवाल में आज आप लोग जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद।
What a knock from what a player. For King Kohli and all of India.